शंभवे गुरुवे नमः, शंभवे गुरुवे नमः, शंभवे गुरुवे नमः। सभी गुरु बहनों और गुरु भाइयों को मेरा प्रणाम। ब्रह्मांड में व्याप्त समस्त शक्तियों को मेरा प्रणाम। हम सब के गुरु भगवान शिव को मेरा प्रणाम। प्रस्तुत है पुस्तक हरिंद्रानंद, एक आध्यात्मिक अनावरण, अनमिल आखर, पृष्ठ संख्या इक्यानवे। मेरे एक गुरु हैं पटना में, उनके निर्देशन में मैं काली की उपासना किया करता था, लेकिन जब से तबीयत खराब रहने लगी तब से पूजा उपासना सब कुछ छोड़ दिया है। मैं तो न ढंग से खाता हूँ, न ही किसी से बात करता हूँ। अपने कमरे में अकेला पड़ा रहता हूँ। मन अज्ञात के भय का शिकार हो गया है। किसी से मिलता भी हूँ तो लगता है ये मेरी अंतिम मुलाकात है। भय की काली स्याही मुझे अपने रंग में रंगने लगती है। डॉक्टर साहब और मेरे साले साहब आपसे कुछ दिन पहले मिलने आए थे, पर उन्होंने मुझे छोड़ दिया था। फिर मैंने सोचा कि अब तो आपसे मिलूंगा ही मिलूंगा। बस यही सोचकर चला आया। मेरी कहानी यही है। इसके बाद क्या कहूँ? कोई बात नहीं, आपको कुछ नहीं होगा और आपको कुछ हुआ भी नहीं है, नीलम ने वात्सल्य से कहा। नाश्ता करने के बाद हरिंद्रानंद ने पूछा कि देवाशीष, आप घर पर आराम करेंगे या मेरे साथ ऑफिस चलेंगे? मैं तो आपसे मिलने ही आया हूँ, अगर ऐतराज़ ना हो तो आपके साथ चलकर आपके सानिध्य की कृपा प्राप्त कर सकूँ। दिन में खाना क्या खाएंगे? हरिंद्रानंद ने पूछा। कुछ भी खा लूँगा। आप पूजा घर में प्रणाम कर आइए, फिर ऑफिस चलते हैं। प्रणाम कर लौटे तो साहब ने कहा, पूजा घर में कुछ आशीर्वाद आया होगा, जाकर देखिए। जाकर देखा तो वहाँ बिछे चावल पर लिखा था, देवाशीष तुम हवन कर लो। वहाँ एक बेलपत्र भी था। इन्होंने बेलपत्र उठा लिया। पत्नी को दिन के खाने में चिकन बनवा देने को कहते हुए जीप से ऑफिस की ओर निकल पड़े। ऑफिस में दोनों के बीच बातचीत का अवसर नहीं मिला। देवाशीष का मन तो पूजा घर में आए संवाद और बेलपत्र पर अटका था। क्या हुआ, क्यों हुआ और कैसे हुआ? सवालों की लहरें हिलोरे मार रही थी। वे इसका रहस्य जानना चाहते थे। चाय पीते पीते हरिंद्रानंद ने बताया कि मेरे यहाँ पूजा घर में प्रणाम करने पर कुछ आशीर्वाद आता है। आपको जो संवाद प्राप्त हुआ है उसके अनुसार आप हवन कर लीजिए। सर, आप अगर हवन की सामग्री का विवरण मुझे बता देते तो मैं जल्दी से सभी सामग्री ले आता। नहीं, मेरे यहाँ सामान है, आप आज शाम में हवन कर लीजिए, साहब ने कहा। घड़ी के घंटे की आवाज़ ने जता दिया कि अब घर जाना है। वे दोनों आवाज़ की ओर चल दिए। रास्ते में इन्होंने देखा कि देवाशीष के साथ आया हुआ उनका निजी सेवक मोगल सड़क के किनारे खड़ा है। गाड़ी को धीमी करते हुए इन्होंने कहा कि आपका आदमी इंतज़ार कर रहा है, मिल लीजिए।
गाड़ी के रुकते ही मोगल दौड़ता हुआ देवाशीष के पास आया और कहने लगा, मालिक यहाँ से जितनी जल्दी हो चलिए, उस दिन रिक्शा वाला जो बोला था सब सही बोल रहा था। घबराए हुए मोगल को ढाढ़स बंधाते हुए उन्होंने कहा, बताओ क्या हुआ है, हम हैं ना, कुछ नहीं होगा। और यह कहते हुए जीप से उतर गए। हरिंद्रानंद जीप लेकर आवास की ओर बढ़ गए। नहीं नहीं, पहले चलिए, सब रास्ते में बताएंगे, जल्दी भागिए। ठीक है चलते हैं, पहले बताओ कि हुआ क्या। मोगल ने धीरे से कहना शुरू किया, मालिक दिन के खाने के लिए जिस मुर्गा को काटा गया वह बिना सिर पैर के होते हुए बर्तन से निकलकर दौड़ने लगा। तपाक से देवाशीष बोले, क्या बोल रहे हो मोगल, तुम्हारी बात मेरी समझ में नहीं आ रही, पूरी बात बताओ। तब फिर उसने बताया कि साहब का नौकर मुर्गा को साफ कर हमको बोला कि चाकू लेकर आ रहे हैं, तब उसका पीस बनाएंगे, आप देखते रहिएगा। हम वहीं थे, अचानक से मुर्गा कढ़ाई से निकलकर दौड़ने लगा और बाहर सड़क पर पहुंच गया। वहां भीड़ भी जुट गई। हल्ला सुनकर दीदी जी भी वहां आईं, उनसे पूछ लीजिएगा। मरा हुआ मुर्गा जब दौड़ने लगा तो हमारा तो दिमाग सटक गया। फिर देखा मुर्गा कढ़ाई में वापस भी आ गया। ई देखकर हम वहां से चल दिए। वही मुर्गा बना है, मत खाइएगा। हम तो नहीं खाएंगे, दीदी जी रोक रही थी, लेकिन डर से वहां नहीं रुके। आपका बाट जो रहे थे, आप खर्च दे दीजिए, हम घर जाएंगे। बहुत देर तक मोगल को समझाया, तब जाकर वह वापस आया, लेकिन उसने खाना नहीं खाया। साहब के घर आकर सारा प्रकरण सुनाया। बातें सुनकर हरिंद्रानंद ने कहा, लगता है बहुत डर गया है, मुरली बाबू के यहाँ बोल देता हूँ, उनके घर खाना खा लेगा। तपस्या के बल पर व्यक्ति ऐसी शक्तियां प्राप्त कर लेता है जिससे सामने बैठे मनुष्य के मन में चल रहे विचार तरंगों को समझने में कामयाबी मिल जाती है। देवाशीष को सिंहेश्वर मंदिर जाने की इच्छा थी, जिसे संकोचवश शब्द नहीं दे पा रहे थे। तभी अंतर्मन के द्वंद्व को भांपते हुए हरिंद्र ने पूछा, क्या क्या सोच रहे हो देवाशीष? जी कुछ नहीं। चलिए आज खाना खाकर सिंहेश्वर मंदिर घुमाएं, आपका भी मन थोड़ा बहल जाएगा। अंधे को क्या चाहिए, बस आंखें। ये मन ही मन पुलकित हो उठे। सभी तैयार होकर चल पड़े। शाम का वक्त था, मंदिर में ज़्यादा भीड़ नहीं थी। वहां पहुंचकर देवाशीष ने दो मटका मिठाई खरीदी, एक मंदिर के लिए और दूसरा रात्रि में होने वाले हवन के लिए। प्रसाद चढ़ाने के बाद ये मंदिर परिसर के बाहर आ गए। वहां नीलम दीदी और साहब को न पाकर इधर उधर देखने लगे। प्रवेश द्वार के पास नजर पड़ी तो देखा कि एक पत्थर पर हरेंद्रानंद बैठे हैं, नीलम आनंद पास में खड़ी हैं तथा कुछ और लोग भी चारों ओर खड़े हैं। तेजी से उधर बढ़े। नजदीक पहुंचकर ज्ञात हुआ कि सभी एक दूसरे को पहले से जानते हैं। सबों के बीच प्रसाद का वितरण किया गया। घर भी समय पर पहुंचना था, हवन का समय जो हो चला था। देवाशीष, आप शिव को गुरु मान लीजिए। साहब के मुंह से एक अलौकिक वाक्य निकला जिससे इनके जीवन की दिशा ही बदल गई।
गृहस्थों को तो साधु संतों के आशीर्वाद की आकांक्षा होती है, उनके विचारों की नहीं। वैसे तो देवाशीष अपनी उस अभिलाषा के साथ इनके पास आए थे कि इनके ऐहिक कष्टों का निवारण हो सके। मन की भूमि पर विचारों की नई पौध को अनायास ही साहब ने आरोपित कर दिया। मन को एक अद्भुत जिज्ञासा आंदोलित कर गई। भला शिव कैसे गुरु हो सकते हैं? जिसको मैं प्रत्यक्ष देख नहीं सकता, जो दृश्यमान है ही नहीं, वह भला मुझे शिक्षा दीक्षा कैसे दे सकता है? बड़ी अजीब बात है, जिसकी उपासना आज तक ईश्वर के रूप में की है, उसे गुरु कैसे मानूं? शिव गुरु हैं, यह भी मैं नहीं जानता। इसी विचार संघर्ष से देवाशीष के मन में प्रश्न उठा। उन्होंने पूछा, शिव गुरु कैसे हो सकते हैं? मैंने तो सुना है गुरु को शरीर में होना आवश्यक है, तभी तो वे हमें अपने गुरु मंत्र द्वारा गुरुमुख करेंगे। साहब ने कहा, वही महादेव जो मेरे गुरु हैं, आपके भी हो सकते हैं। शिव मंदिरों में आप अलौकिक लौकिक कामनाओं की पूर्ति के लिए जाते हैं और कामनाएँ भी पूरी होती हैं, तो वही शिव ज्ञान क्यों नहीं दे सकते? केवल ज्ञान पाने की लालसा आवश्यक है, शिष्य भाव की जरूरत है। मंदिरों में भगवान शिव शरीर में तो नहीं है, शिव एक भाव सत्ता है, उन्हें बस अपना गुरु मानने की जरूरत है। देवाशीष ने पूछा कि कैसे बनेंगे और करना क्या होगा? अरे इसमें कुछ करना थोड़े ही है, साहब ने कहा। शिव आपके गुरु वैसे ही होंगे जैसे मेरे हुए, कुछ खास नहीं। नमः शिवाय का जाप कीजिए। सहायक ने आकर सूचना दी कि हवन कुंड और उसकी सामग्रियाँ तैयार हो गई हैं। लोग हवन कुंड की ओर बढ़े। बगल के अहाते में हवन कुंड बनाया गया था। धूप, काला तिल, बेलपत्र, मधु, धृत, रक्त चंदन, मखाना आदि विभिन्न वस्तुओं को मिलाकर शाकल तैयार किया गया था। समवेत स्वर से स्रोत का पाठ कर गुरु का आवाहन किया गया। हवन आरंभ हो गया। सारे लोग संध्याकालीन हवन में मंत्रों की मूक आहुति देने लगे। हवन जैसे ही समाप्त हुआ तभी हवन कुंड के कोने के ऊपर अपूर्व आलोक उतरता दिखाई पड़ा। लगा मानो कोई दीप वर्तिका हवन कुंड के कोने में उतर रही है और देखते देखते हवन कुंड के एक कोने के बाहर गिरकर रुद्राक्ष के रूप में परिणत हो गई। रुद्राक्ष अर्थात रुद्र का अक्ष, रुद्र के नेत्र से उत्पन्न होने के कारण इसकी संज्ञा हुई। कहा जाता है त्रिपुरासुर नामक दैत्य का नाश करने के निमित्त भगवान ने अपने नेत्रों को बंद कर लिया था। उस समय उनकी आँखों से जल की बूंदें पृथ्वी पर गिरीं। आँसू की ये बूंदें भक्तों के ऊपर अनुग्रह के निमित्त स्थावर तत्व को प्राप्त कर महारुद्राक्ष नामक वृक्ष के रूप में परिणत हो गई। पास जाकर देवाशीष ने देखा रुद्राक्ष के बारह दाने लाल धागे में पिरोए हैं। यह सब देखकर उनकी आँखें पथरा सी गईं। कोई कुछ नहीं बोल रहा था। अहाता हवन के धुएँ से आच्छादित और सुगंधित था।
पदाधिकारी होने के कारण हरिंद्रानंद को लोग साहब कहकर श्रद्धा देते। अब धीरे धीरे ये वरेण्य गुरु भ्राता के संबोधन से संबोधित किए जाने लगे। इनके लिए कोई नई बात नहीं थी। चमत्कार इनमें रचा बसा था, जिसे देखकर या समझकर भी ये अचंभित नहीं होते। हरिंद्र हमेशा कहते हैं, मैं भगवान शिव की चर्चा करके सन्नाटे को भंग करता हूँ, शांति को नहीं। शांति भीतर की चीज है और सन्नाटा बाहर का। मौन तोड़ते हुए एक व्यक्ति से कहा, देखो क्या गिरा है। हवन में बैठे सभी लोगों की इच्छा हुई कि एक दाना प्रसाद स्वरूप उन्हें भी प्राप्त हो। देवाशीष की भी यही इच्छा थी। तभी साहब ने कहा, यह तो जिसने दिया है वही तय करेगा कि यह रुद्राक्ष का कंकण किसका है, मैं कैसे दे दूं। हवन कुंड की आरती करने के बाद सभी लोग पूजा घर में प्रणाम करने गए। तभी उदय बाबू ने देखा पूजा घर में बिछे चावल पर कुछ लिखा है, उसे पढ़ा गया, यह रुद्राक्ष देवाशीष के लिए है। पढ़ते ही देवाशीष तो अवाक, उन्हें तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि यह सपना है या हकीकत। इनके पैर हवा में थे, मन प्राण ऊर्जा से लबरेज। नीलम दीदी ने दो मूंगे के दानों के साथ उन बारह दानों को गूंथ दिया जो आज भी देवाशीष की कलाई पर बंधा दिखता है। यह परिवर्तनकारी मोड़ था उनके जीवन का। अब स्थिति ऐसी हो गई कि देवाशीष उनके वहां से वापस आना ही नहीं चाहते थे। फिर भी तीसरे दिन वे घर लौट गए। आज के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। शंभवे गुरुवे नमः, शंभवे गुरुवे नमः, शंभवे गुरुवे नमः।